तो दोस्तों all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। मुजफ्फरपुर ज़िले में शिक्षक बहाली को लेकर रिक्ति जो है, रोस्टर जो है जारी कर दी गई है और इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण बदलाव किया गया है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरी अपडेट देने वाला हूं, तो पूरे वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि पूरी अपडेट आपको पता चले। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं, कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी मुजफ्फरपुर शिक्षक नियोजन वर्ष 2019 आवश्यक सूचना जो है आप लोगों के लिए है। दोस्तों, देख सकते हैं, प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षक के शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण प्रशिक्षित अभ्यर्थियों द्वारा विहित प्रपत्र में सभी शैक्षिक में प्रशैक्षणिक योग्यता का अंक प्रमाण पत्र, यानी कि जो आप टीचर ट्रेनिंग किए हुए हैं, चाहे आप डीएलएड किए हुए हैं, चाहे आप बीएड किए हुए हैं, उनमें से कोई जो भी एक है उसको आप लगाएंगे, उसका अंक प्रमाण पत्र, उसका प्रमाण पत्र आप लगाएंगे। ओरिजिनल है तो ओरिजिनल आप लगाएंगे, प्रोविजनल है तो आप प्रोविजनल भी लगा सकते हैं। वहीं पे शिक्षक पात्रता परीक्षा का प्रवेश पत्र यानी कि एडमिट कार्ड भी लगेगा। सीटेट का एडमिट कार्ड या बिहार टीईटी का एडमिट कार्ड आपको देना है एवं अंक पत्र, अंक प्रपत्रों को स्व अभिप्रमाणित प्रति के साथ विषयवार कोटिवार उपलब्ध रिक्ति के विरुद्ध सभी नियोजन इकाई के सदस्य को आप जो हैं डिपॉजिट कर सकते हैं, अपना जमा कर सकते हैं। साथ में निबंधित डाक पोस्ट के माध्यम से जो आप है सेंड इसे कर सकते हैं। और आवेदन करने का लास्ट डेट जो है 17 अक्टूबर 2019 तक है। वहीं पे दोस्तों हम बात करें कि बीएड वाले स्टूडेंट जो है काफ़ी चिंतित है कि उनका मेघा कैसे बनेगा, उनका मेरिट कैसे बनेगा। तो दोस्तों देख सकते हैं कि सकते हैं पाँच नंबर में है वर्ग एक से पाँच तक हेतु शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण बीएड योग्यताधारी अभ्यर्थियों जिनका स्नातक में कम से कम 50 प्रतिशत अंक प्राप्त हो, वही अभ्यर्थी जो हैं वन टू फाइव में प्रशिक्षित शिक्षक के रूप में चयन किए जाएंगे, परंतु उन्हें दो वर्ष के भीतर एनसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त प्राथमिक शिक्षा में छः माह का ब्रिज कोर्स आवश्यक रूप से करना होगा। वहीं पे इसका मेघा अंक की गणना जो होगी, दोस्तों आप सभी देख सकते हैं बीएड वाले स्टूडेंट्स की जो मेघा अंक की जो गणना होगी मैट्रिक, इंटर, बीएड और शिक्षक पात्रता परीक्षा के आधार पर, यानी कि बिहार टीईटी आपका हो या सीटेट हो, उसके अंक के आधार पर किया। काफ़ी बच्चे घबराए हुए थे, स्नातक का लगाना है कि नहीं, ग्रेजुएशन लगाएं कि नहीं, क्या करें। तो इसको लेकर बच्चे एकदम बिल्कुल क्लियर आप लोग हो जाएं कि आपका मैट्रिक, इंटर, बीएड और सीटेट या बीटेट जो पाप उत्तीर्ण है उसका अंक आपको जोड़ना होगा, यानी कि उसी को जोड़कर मेघा अंक का निर्माण होगा। वहीं पे आरक्षण की हम बात करें तो आरक्षण वैसे ही है। दोस्तों फिर से यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं नौ नंबर दिया है कि सभी अभ्यर्थी पंचायत, प्रखंड, नगर नगर निगम नियोजन इकाई में आवेदन के साथ अपने सभी शैक्षिक प्रशैक्षणिक योग्यता का अंक प्रमाण पत्र प्रमाण पत्र, शिक्षक पात्रता परीक्षा का प्रवेश पत्र, अंक प्रमाण पत्र, आरक्षण कोटि का लाभ लेने के लिए अंचलाधिकारी द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र। दोस्तों देख सकते हैं बच्चे काफ़ी पूछ रहे थे कि सर जो हमारा जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए किससे होना चाहिए, सब डिवीज़न से होना चाहिए या ब्लॉक से होना चाहिए। बिल्कुल दोस्तों क्लियर हो चुका है, अंचलाधिकारी के द्वारा जारी किया गया जाति प्रमाण पत्र यानी कि सीओ के द्वारा, यानी कि ब्लॉक से जो आप बनवाए हैं वही जाति प्रमाण पत्र आपको लगाना है। और जितने डॉक्यूमेंट है आप उसे स्व अभिप्रमाणित यानी कि सेल्फ अटेस्टेड करेंगे और अपने डॉक्यूमेंट के साथ उसे पिनअप करके भेजेंगे। साथ में दोस्तों उससे भी बहुत बड़ी बदलाव की गई है कि एक निबंधित डाक टिकट लगा हुआ लिफाफ भी संलग्न करेंगे, यानी कि मुजफ्फरपुर ज़िले में आप जहां भी आवेदन करेंगे आपको टिकट लगेगी, निबंधित डाक टिकट लगेगी। कितने की लगेगी ये मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन आप लोग जो है रजिस्ट्री के लिए जितने का टिकट लगता है मिनिमम सत्ताईस या तीस रुपये का आप टिकट जो है इसमें चिपका देंगे। यानी कि प्रत्येक नियोजन जहां भी आप आवेदन करने जाएंगे वहां पे तीस रुपये का टिकट आपको चिपकानी होगी। दोस्तों ये है काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों वैकेंसी की हम बात करें तो वैकेंसी इतनी अच्छी है, इतनी बम्पर वैकेंसी है कि आप लोग देखकर घबरा जाएंगे। इतनी बड़ी वैकेंसी है दोस्तों, आप लोगों को मैं क्या बताऊं। दोस्तों देख सकते हैं कि समान शिक्षक के लिए मड़वन ज़िले की जो रिक्ति है आप लोग देख सकते हैं, ये रिक्ति है, आप खुद देख सकते हैं पंचायत में और प्रखंड की जो रिक्ति है नगण्य है, नहीं के बराबर रिक्ति है मुजफ्फरपुर ज़िले में। दोस्तों ये है अपडेट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों अगर आप वैकेंसी नहीं देखे हैं तो एनआईसी के साइट पे जाइए, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करिए पूरे अपडेट और देखिए आपके कैटेगरी वाइज जहाँ भी रिक्ति है आप चाहें तो आवेदन कर सकते हैं, अन्यथा आप दूसरे डिस्ट्रिक्ट में भी देख सकते हैं, ये आपकी अपनी इच्छा है कहाँ आपको आवेदन करनी है, कहाँ आपके लिए सीट है। लेकिन मुजफ्फरपुर ज़िले में नगण्य नहीं के बराबर सीट है। आप एक बार रोस्टर को पलटकर कृपया देख ले। दोस्तों ये है महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। साथ में दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकन उसको दबाइए, हो सके तो अपने दोस्तों में से शेयर कर दीजिए। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।